नमस्कार, स्पोर्ट्स कैन में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आनंद श्रीवास्तव। देश और दुनिया की तमाम खेल खबरों पर चर्चा के लिए आज हमने अपने स्टूडियो में आमंत्रित किया है जाने माने खेल विशेषज्ञ संजीव कुमार जी को। संजीव, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
बहुत बहुत धन्यवाद और मेरी ओर से भी सभी सुनने वालों को नमस्कार।
हॉकी, क्रिकेट, टेनिस के साथ और भी ढेर सारी खेल खबरों पर होगी चर्चा, लेकिन सबसे पहले स्पोर्ट्स हेडलाइंस। एशियाई चैंपियंस ट्रॉफी महिला हॉकी में भारत ने चीन को हराकर दर्ज की लगातार चौथी जीत। दक्षिण अफ्रीका को चौथे टी ट्वेंटी क्रिकेट मैच में हराकर भारत ने श्रृंखला तीन एक से की अपने नाम। ऑस्ट्रेलिया ने पाकिस्तान को दूसरे टी ट्वेंटी क्रिकेट मैच में हराकर श्रृंखला में ली अजय बढ़त। और एटीपी वर्ल्ड टूर फाइनल्स में अलेक्जेंडर ज्वेरेव और टेलर फ्रिट्ज के बीच सेमीफाइनल मुकाबला जारी। सबसे पहले बात करते हैं हॉकी की। बिहार में एशियाई चैंपियंस ट्रॉफी महिला हॉकी टूर्नामेंट में भारत ने चीन को हराकर लगातार चौथी जीत दर्ज की। एक रिपोर्ट।
राजगीर में भारतीय महिला हॉकी टीम ने शानदार प्रदर्शन करते हुए मजबूत चीन को तीन शून्य से हराकर अंक तालिका में पहला स्थान हासिल कर लिया है। पहले और दूसरे क्वार्टर में दोनों ही टीमों की तरफ से कई बेहतरीन मूव बनाए गए, लेकिन कामयाबी किसी को नहीं मिली। तीसरे क्वार्टर में फॉर्म में चल रही संगीता कुमारी ने गोल कर भारत को बढ़त दिला दी। इसके कुछ मिनट बाद ही कप्तान सलीमा टेटे ने शानदार फील्ड गोल कर भारत की बढ़त दोगुनी कर दी। इसके बाद चीन की तरफ से आक्रमण तेज हो गए। ऑल आउट अटैक का खामियाजा चीन को चौथे क्वार्टर में भुगतना पड़ा। दीपिका ने मैच समाप्त होने के सैंतालीस सेकंड पहले गोल कर भारत की जीत पर मुहर लगा दी। चार में से चार मैच जीतकर भारत बारह अंक लेकर अंक तालिका में शीर्ष पर पहुंच गया है। अपने अंतिम लीग मैच में कल भारत का सामना जापान से होगा। Akarshita Singh, sports scan.
Sanjeev, complete team performance कहेंगे आज के मुकाबले में?
अब बिल्कुल देखिए, ये इसको ऐसे माना जा रहा था कि बहुत बड़ी चुनौती है क्योंकि चीन की टीम लगातार अच्छा कर रही थी और भारत से ज़्यादा गोल भी किए थे अगर देखें तो इस मैच के पहले। अब भारतीय टीम ऊपर सबसे टॉप पे चली गई है और पहले ये लग रहा था कि साउथ कोरिया से टक्कर होगी क्योंकि साउथ कोरिया बेशक भारतीय टीम अभी चैंपियन है बट साउथ कोरिया भी ज़्यादा बार ये खिताब जीत चुकी है। लेकिन साउथ कोरिया से जब आप भारत ने पार पा लिया तो ये कहा गया कि चीन चूंकि उसका दबदबा हर एक मैच उसने बड़े अंतर से जीता था, तो ये एक बड़ा चैलेंज होगा भारत के लिए। लेकिन बहुत अच्छा खेल दिखाया और तीन शून्य कम नहीं होता है। चीन की टीम बहुत फॉर्म में है और ये नहीं भूलना चाहिए कि भारतीय टीम ने ओलंपिक्स के लिए क्वालिफाई नहीं किया था और चीन की टीम ओलंपिक्स की सिल्वर मेडलिस्ट है। तो ये आ, मुझे लगता है इस टूर्नामेंट में भारत की बेशक भारत ने पिछले तेरह शून्य से भी जीत हासिल की बट ये बड़ी जीत है तीन शून्य वाली।
संजीव, कहते हैं कई बार कि टूर्नामेंट में नॉकआउट से पहले अगर टीम अपने पीक पर पहुंच जाए तब कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि नॉकआउट मुकाबलों में क्या होगा। भारत के साथ कुछ ऐसा ही लग रहा है।
आ, नहीं मुझे लगता नहीं है। देखिए ये आ, एक दिन का ब्रेक था और हॉकी में कुछ ऐसा होता है कि आपको हर दिन मैच खेलना होता है। एक दिन गैप ज़रूर था बट अमूमन देखना हो देखने में आता है कि हर दिन मैच होता है और वो परफॉर्मेंस में दिख जाता है। और मुझे लगता है कि तारीफ़ करनी हुई हरेंद्र सिंह जी की, पहले भी कोच रह चुके हैं, उनके कोच रहते भारतीय टीम ने कई उपलब्धियां हासिल की थी, लेकिन बीच में भारतीय टीम के साथ उतार चढ़ाव रहा, कभी अच्छा खेला और कभी बहुत ही बुरा दौर रहा भारतीय महिला हॉकी टीम का। और सबसे बुरा तब लगा जब ओलंपिक्स के लिए क्वालिफाई नहीं कर सकी। लेकिन हरेंद्र सिंह ने फिर से कमान संभाली और उनकी देखरेख में जो उन्होंने कहा कि इस टीम में मादा तो ज़रूर है, कुछ कमियां हैं जिनको हम दूर करेंगे और जो आगे के जो हमने लक्ष्य हासिल करने हैं और जो तय किए हुए हैं कि ये टारगेट है, उसकी शुरुआत यहाँ से होगी। तो मुझे लग रहा है कि जो अभी तक का जो खेल दिखाया है भारतीय टीम ने, बहुत ही अच्छा खेल दिखाया है, यही तालमेल रहा, इसी तरह का खेल रहा तो दिक्कत नहीं होनी चाहिए और भारतीय टीम खिताब का रक्षा की रक्षा जो है कर लेगी।
आज के अन्य मुकाबलों में जापान ने मलेशिया को दो एक से जबकि कोरिया ने थाईलैंड को चार शून्य से हराया। सीनियर राष्ट्रीय पुरुष हॉकी चैंपियनशिप का खिताब ओडिशा ने जीत लिया है। फाइनल में ओडिशा ने हरियाणा को पांच एक से मात दी। चेन्नई के राधाकृष्णन स्टेडियम में खेले गए फाइनल मुकाबले में ओडिशा के लिए शैलेंद्र लाकड़ा ने हैट्रिक लगाई। उनके तीन गोल के अलावा रजत आकाश तिर्की और प्रताप लाकड़ा ने एक एक गोल किया। उत्तर प्रदेश ने मणिपुर को दो एक से हराकर टूर्नामेंट में तीसरा स्थान हासिल किया। उत्तर प्रदेश के लिए कप्तान ललित कुमार उपाध्याय और राजकुमार पाल गोल स्कोरर रहे। वहीं मणिपुर के लिए एकमात्र गोल माइरन थेम रविचंद्रन ने किया। और अब बात करते हैं क्रिकेट की। भारत ने दक्षिण अफ्रीका को चौथे और अंतिम टी ट्वेंटी मुकाबले में हराकर श्रृंखला तीन एक से अपने नाम कर ली है। रिपोर्ट के साथ हैं मुदिता।
संजू सैमसन और तिलक वर्मा की शानदार पारियों के बाद अर्शदीप सिंह की अगुवाई में गेंदबाजों के दमदार प्रदर्शन से भारत ने दक्षिण अफ्रीका को चौथे टी मुकाबले में 135 रनों से हराकर श्रृंखला शान से जीत ली। भारत ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करते हुए 20 ओवर में एक विकेट पर दो रन बनाए। पिछले दो मैच में खाता भी नहीं खोल सके सैमसन ने एक बार फिर शतक जड़ा, जबकि तिलक ने लगातार दूसरे मैच में सैकड़ा जमाया। तिलक ने सैंतालीस गेंदों पर नौ चौकों और दस छक्कों की मदद से नाबाद 120 और सैमसन ने छप्पन गेंदों पर छह चौकों और नौ छक्कों की मदद से नाबाद 109 रन बनाए। लक्ष्य का पीछा करते हुए दक्षिण अफ्रीका की टीम की शुरुआत काफी खराब रही और उसने पावर प्ले में ही चार विकेट गंवा दिए थे। मेजबान टीम के लिए ट्रिस्टन स्टब्स और डेविड मिलर ने सधी हुई पारी खेल टीम को संभालने की कोशिश की, लेकिन इन दोनों बल्लेबाजों के आउट होने के बाद दक्षिण अफ्रीका की टीम वापसी नहीं कर सकी और विशाल स्कोर के सामने घुटने टेक गई। दक्षिण अफ्रीका की पूरी टीम 18 ओवर और दो गेंद में 148 रन पर आउट हो गई। भारत के लिए अर्शदीप ने तीन विकेट झटके। रनों के हिसाब से ये दक्षिण अफ्रीका की सबसे बड़ी शिकस्त है। वहीं भारत की रनों के हिसाब से सबसे बड़ी जीत। तिलक वर्मा को प्लेयर ऑफ द मैच और प्लेयर ऑफ द सीरीज घोषित किया गया। मुदिता, स्पोर्ट्स ज्ञान।
भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच 22 नवंबर से पांच मैचों की टेस्ट श्रृंखला शुरू होने जा रही है। यह सीरीज वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल को देखते हुए काफी अहम है। सीरीज का पहला मुकाबला पर्थ के ऑप्टस स्टेडियम में खेला जाएगा, लेकिन इस मुकाबले से पहले टीम इंडिया के चोटिल खिलाड़ियों की सूची लंबी होती जा रही है। रोहित शर्मा के खेलने पर पहले से ही संशय बना हुआ है। वो दूसरी बार पिता बने हैं। अब शुभमन गिल चोटिल हो गए हैं। उन्हें पर्थ में इंडिया ए के खिलाफ मैच के दौरान उंगली में चोट लगी है। युवा बल्लेबाज सरफराज खान को भी 14 नवंबर को वाका में भारत के प्रैक्टिस सेशन के दौरान नेट पर बल्लेबाजी करते समय कोहनी में चोट लगी थी। लोकेश राहुल भी प्रैक्टिस के दौरान चोटिल हो गए थे। राहुल को 15 नवंबर को सेंटर विकेट मैच सिमुलेशन के दौरान दाहिनी कोहनी में चोट लगी थी। विराट कोहली भी चोट की चिंता से परेशान थे, लेकिन स्कैन के बाद उन्हें बिल्कुल ठीक पाया गया था। संजीव, बड़ी श्रृंखला वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल में पहुंचने के लिए हमें वहां चार मुकाबले जीतने और उससे पहले चोटिल खिलाड़ियों की लिस्ट लंबी होती जा रही है।
आ, हम तो यही कहेंगे, दुआ करेंगे कि ये जो चोट है छोटी मोटी, जो कह रहे हैं कि जैसे विराट कोहली जब स्कैन के लिए गए थे तो ऐसा लगा था कि क्या पता कि गंभीर चोट है इसलिए उनको स्कैन के लिए भेजा गया, लेकिन वो अब पूरी तरह फिट घोषित किए गए हैं। इसी तरह हम यही कामना करें कि बाकी के जो प्लेयर्स हैं जो चोटिल हुए, के एल राहुल हो, सरफराज हो, उनकी चोट ज़्यादा गंभीर ना हो। शुभमन गिल की भी बात हो रही है। रोहित शर्मा के बारे में ना नहीं कहा गया था कि उन्होंने खुद भी कहा था न्यूजीलैंड की सीरीज़ के बाद कि मैं जाना चाहता हूँ, उम्मीद करता हूँ कि मैं टीम को ज्वाइन कर लूँगा। और अब जब वो पिता बने हैं, शायद यही वजह थी, पहले ये बताया नहीं जा रहा था कि निजी वजहों से नहीं जा रहे हैं, अब यही वजह सामने आई है। अब वो हो चुका है तो संभव है। और जाने के पहले गौतम गंभीर ने भी कहा था कि हम उम्मीद करते हैं कि वो ज्वाइन कर कर लेंगे। पर्थ टेस्ट से पहले वो टीम के साथ नहीं गए हैं। तो अभी पाँच छः दिन बचे हैं, हो सकता है कि वो एक दो दिन में वहाँ पहुँच जाएँ। तो चीज़ें जब हम 22 को टॉस के समय देखेंगे तो उम्मीद करें कि रोहित शर्मा भी टॉस के लिए आए और बाकी जो प्लेयर चोटिल हैं वो स्वस्थ रहें और भारतीय टीम अपने बेस्ट इलेवन के साथ मैदान पर उतरे।
संजीव, एक क्रिकेट फ़ैन के नज़रिए से जो इस तरह की खबरें अखबार में या स्पोर्ट्स कैन के माध्यम से दर्शक पढ़ रहे हैं और सुन रहे हैं, क्या पर्थ की विकेट पर बाउंस इतना ज़्यादा है कि भारतीय बल्लेबाज चोटिल हो जा रहे हैं? जब हम इंट्रा स्क्वाड मैच में चोटिल हो रहे हैं तो ऑस्ट्रेलियाई तेज आक्रमण के सामने और मुश्किल होने वाली है।
देखिए, जहाँ पे ये पर्थ में दोनों स्टेडियम है, वाका है और ये ऑप्टस स्टेडियम है जो कि वहाँ से थोड़ी दूरी पर है, बहुत ज़्यादा दूर नहीं है। लेकिन चूँकि एक ही शहर है, उसी तरह की मिट्टी है और उसी तरह का जो उन वहाँ के जो क्यूरेटर हैं मैकडोनल्ड, उन्होंने कुछ दिन पहले ही बयान दिया था कि बिल्कुल वैसी पिच होगी जहाँ हम वाका की पिच देखते हैं। तो ज़ाहिर सी बात है, और भारतीय टीम जो प्रैक्टिस कर रही है वो वाका पर कर रही है, जो ट्रेडिशनली फास्ट पिच मानते हैं।
जी।
और जब ये कहा जा रहा है दोनों के जो क्यूरेटर है एक ही है कि यहाँ जैसी पिच है वहाँ भी वैसी पिच होगी। और वहाँ पर ऑस्ट्रेलिया का रिकॉर्ड अच्छा रहा है 2018 के बाद से जो भी वहाँ मैच खेले गए हैं, शुरुआत तभी से हुई, टेस्ट मैच वहाँ खेला गया पहला, जब शायद भारत ही नहीं खेला था वहाँ पे, तो वहाँ पर उनका प्रदर्शन बहुत अच्छा रहा है। तो हाँ, जो वहाँ पर मैंने देखा है वहाँ टेस्ट मैच, वाकई जब आप वहाँ देखते हैं तो एक तो वो जो मैदान है वो इस तरह का है कि आपको पिच जो है ऐसा लगता है देखते हुए कि वो हाइट पर है और ग्राउंड बिल्कुल दोनों ओर से जो स्क्वायर है वो लगता है कि बहुत चौड़ा है। और उसके बाद जो गेंद निकलती है तो एक आधी गेंद तो मैंने ये देखा कि विकेट कीपर के ऊपर से गेंद चली गई और काफ़ी दूर बाउंड्री के पास चली गई। तो स्पीड और बाउंस का वहाँ खेल तो ज़रूर होता है।
तो संजीव जी ये कह रहे हैं कि भारतीय बल्लेबाजों को चिन म्यूज़िक के लिए तैयार रहना होगा, लेकिन उससे पहले टीम इंडिया पूरी तरीके से फिट हो, हम सब यही चाहते हैं। स्पेंसर जॉनसन और एडम जैम्पा की घातक गेंदबाजी से ऑस्ट्रेलिया ने दूसरे टी मुकाबले में पाकिस्तान को तेरह रन से हरा दिया। इस जीत के साथ ही ऑस्ट्रेलिया ने तीन मैचों की श्रृंखला में दो शून्य की अजय बढ़त बना ली है। आनंद पाठक की ये रिपोर्ट।
सिडनी क्रिकेट ग्राउंड पर खेले गए दूसरे टी मैच में टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करते हुए ऑस्ट्रेलिया की शुरुआत बहुत ही साधारण रही। ऑस्ट्रेलिया के लिए मैथ्यू शॉर्ट ने सर्वाधिक 32 रनों की पारी खेली। इसके अलावा एरोन हार्डली ने 28 रनों का योगदान दिया। ग्लेन मैक्सवेल ने 21 और जैक फ्रेजर मैकगर्क ने 20 रन बनाए। इस तरह ऑस्ट्रेलियाई टीम जैसे तैसे एक रन बनाने में सफल रही। पाकिस्तान की ओर से हैरिस रऊफ ने चार, अब्बास अफरीदी और सुफियान मुकीम ने दो दो विकेट हासिल किए। लक्ष्य का पीछा करने उतरी पाकिस्तानी टीम शुरू से ही संघर्ष करते नजर आई। पाकिस्तान की पूरी टीम 19 ओवर चार गेंद में एक रन बनाकर सिमट गई। उस्मान खान ने सबसे अधिक बावन रन की पारी खेली। ऑस्ट्रेलिया के लिए स्पेंसर जॉनसन ने 26 रन देकर पांच विकेट हासिल किए। Anand Pathak, sports scan.
Italy के तुरीन में एटीपी वर्ल्ड टूर फाइनल्स में इस समय सेमीफाइनल मुकाबला खेला जा रहा है। सेमीफाइनल में जर्मनी के अलेक्जेंडर ज्वेरेव का सामना अमेरिका के टेलर फ्रिट्ज से हो रहा है। ताजा समाचार मिलने तक दोनों खिलाड़ी एक एक सेट की बराबरी पर थे। कल दूसरे सेमीफाइनल में शीर्ष वरीयता प्राप्त इटली के यानिक सिनर का सामना नॉर्वे के कैस्पर रूड से होगा। दुनिया के महानतम मुक्केबाजों में से एक माइक टाइसन को 27 साल के बॉक्सर जेक पॉल ने ऐतिहासिक मुकाबले में हरा दिया। वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियन रहे बॉक्सर अंठावन साल के माइक टाइसन 19 साल बाद रिंग में उतरे थे। इस बार उनका मुकाबला यूट्यूबर से बॉक्सर बने 27 साल के जैक पॉल से था। पॉल ने इस मुकाबले को अस्सी बहत्तर, उन्यासी तिहत्तर, उन्यासी तिहत्तर से जीता। रिपोर्ट के अनुसार जैक को इस मुकाबले के लिए लगभग तीन करोड़ रुपए मिलेंगे। वहीं टायसन को हारने के बावजूद एक सौ अड़सठ करोड़ रुपए दिए जाएंगे। माइक टाइसन के फैन दुनिया भर में हैं। बहुत संक्षेप में, क्या जरूरत थी उतरने की?
देखिए, इस उम्र में अब देखिए आपने जो अंतिम वाक्य कहा कि हारने के बावजूद इतने पैसे मिलेंगे, और उम्र होने के साथ थोड़े रिफ्लेक्सेस कमज़ोर ज़रूर होते, बट देखिए उनका हौसला कि उनसठ साल की उम्र में भी वो एक अपने से कम उम्र के बॉक्सर के साथ वहाँ लड़ रहे हैं, और ऑब्वियसली चर्चा में आए, सुर्खियों में आए, हम अभी उनके बारे में चर्चा कर रहे हैं और पैसे भी मिले, तो इससे ज़्यादा क्या चाहिए।
जी। चलिए, माइक टायसन को जानने समझने वाले और खासकर आज के समय की पीढ़ी को उन्हें रिंग में उतरते देखना अपने आप में बेहद खास अवसर बन गया। अब समय नहीं है संजीव जी की इस पर या किसी और खबर पर आपसे चर्चा की जा सके। स्पोर्ट्स कैन से जुड़ने के लिए और तमाम खेल खबरों पर विशेषज्ञ राय साझा करने के लिए आपका बहुत बहुत आभार। स्पोर्ट्स कैन का आज का अंक यहीं समाप्त होता है। पूरी टीम को दीजिए अनुमति। कल आपसे होगी फिर मुलाकात। तब तक के लिए नमस्कार।